हेलो एवरीवन दोस्तों, welcome back to the channel of Sarang Gujarathis commerce academy. कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, देखो दोस्तों, कल का जो भी मेरा लेक्चर था तो उस लेक्चर में वहां पे मैंने आप सभी लोगों का जो चैप्टर नंबर 4 Economics का जिसका नाम है supply analysis, वो मैंने वहां पे आपका स्टार्ट किया था। और वो लेक्चर के अंदर वहां पे मैंने आप सभी लोगों को सबसे पहले इंट्रोडक्शन, फिर वहां पे total output, stock, supply वगैरह ये जो कॉन्सेप्ट है वो वहां पे आप सभी लोगों के साथ मैंने डिस्कस किए थे। और साथ साथ में वहां पे हमने मीनिंग ऑफ supply यानी उसका जो एक अपना प्यारा इकोनॉमिस्ट है जिनका नाम है पॉल सैमुअल्सन, तो उनके हिसाब से supply analysis वगैरह क्या होता है वो भी अपन ने वहां पे देख लिया था, ठीक है। सो देखो आज का जो भी लेक्चर होगा बेटा, तो इस लेक्चर के अंदर यहाँ पे मैं आप सभी लोगों को आपका जो भी नेक्स्ट वाला टॉपिक है जिसका नाम है supply schedule, तो उसके बारे में यहाँ पे अपन क्या करेंगे बोलो, चर्चा करने वाले, ठीक है। तो अच्छे से ध्यान देना सब लोग, मस्त एकदम टेक्स्ट बुक वगैरह लेके बैठना, तो वहां पे आपको बहुत मजा आएगा सीखने में, ठीक है ना। चलो तो अभी ध्यान दो, सुनो मेरी बात। तो सबसे पहले देखो दोस्तों, यहाँ पे अपन बात करेंगे आपके supply schedule के बारे में। तो हमेशा याद रखना, जब भी आपको यहाँ पे supply schedule ऐसे दिया रहेगा तो इसका मतलब हमेशा याद रखो, स्केड्यूल का मतलब होता है वहां पे टेबुलर रिप्रेजेंटेशन, इतना हमेशा याद रखना, ठीक है। जब भी आपको वहां पे स्केड्यूल या शेड्यूल आप जो भी बोलते हो वैसे आप बोल सकते हो। तो supply schedule या स्केड्यूल जो भी रहेगा तो उसका जब भी आपको ऐसा वर्ड आएगा तो वहां पे आपको क्या याद रखना है बोलो, टेबुलर रिप्रेजेंटेशन, ये वर्ड आपको वहां पे लिखना है, ठीक है। तो अभी जैसे आप सभी लोगों को मैंने कल भी बोला था, देखो दोस्तों कि वहां पे है ना कोई भी जो सप्लायर है, कोई भी जो प्रोड्यूसर है, वहां पे वो क्या करता है बोलो तो अलग अलग प्राइजेस के टाइम पे वहां पे अलग अलग क्वांटिटीज को बेचने के लिए वो तैयार होता है, ठीक है। तो ये supply schedule क्या रहेगा पता है क्या? तो ये एक टेबल रहेगा जो हमको बताएगा कि भैया वहां पे कोई भी सप्लायर कितने प्राइस पे कितने क्वांटिटी बेचने के लिए क्या है बोलो रेडी है। आपको समझ में आया मैंने क्या बोला? supply schedule क्या बताएगा बोलो? तो पहली बात इतना याद रखना, supply schedule ये क्या रहेगा आपका टेबुलर रिप्रेजेंटेशन रहेगा, जो हमको वहां पे किसी भी गुड्स का जो प्राइस है वो और वो प्राइस पे वहां पे कौन सा सप्लायर कितने क्वांटिटी बेचने के लिए तैयार है, तो इसका रिलेशनशिप हमको जो टेबल बताएगा उसको अपन वहां पे बोलते हैं supply schedule. उसको अपन क्या बोलेंगे बोले यहाँ पे supply schedule बोलेंगे, ठीक है। तो देखो उन्होंने वही लिखा है, A supply schedule is the tabular representation of the functional relationship between price and quantity supplied of a particular commodity, ठीक है। किसी भी कमोडिटी का स्पेसिफिक प्राइस पे कितना क्वांटिटी, ये प्राइस पे कितना क्वांटिटी, ये प्राइस पे कितना क्वांटिटी, ये बताने वाला जो टेबल रहेगा उसको अपन बोलेंगे supply schedule, ठीक है। अभी देखो दोस्तों, ये जो भी तुम्हारा supply schedule है ना, तो इसके अंदर वहां पे तुम्हारे दो टाइप होते हैं। पहला यहाँ पे तुम्हारा टाइप होता है उसको अपन यहाँ पे बोलते हैं individual supply schedule. पहला टाइप कौन सा होता है मुझे बताओ? individual supply schedule. और दूसरा वहां पे तुम्हारा टाइप होता है दोस्तों, उसको अपन वहां पे बोलेंगे market supply schedule. एक सेकंड रुको, आपको दूसरा भी मैं यहाँ पे बता दूं। पहला अपन इंडिविजुअल देख लिया, राइट, और दूसरा वहां पे अपना कौन सा होता है बोलो, market supply schedule, ठीक है।
तो ऐसे वहां पे कितने टाइप होते हैं बोलो, दो टाइप होते हैं आपके supply schedule के, ठीक है ना। अभी देखो ध्यान देना दोस्तों, तो सबसे पहले individual supply schedule मतलब क्या है, इंडिविजुअल मतलब यहाँ पे आपका सिंगल सेलर रहेगा। इंडिविजुअल मतलब क्या, सिंगल सेलर। तो यहाँ पे कैसे याद रखने का, देखो आपको ऐसे याद रखना है दोस्तों कि कोई भी जो भी सिंगल सेलर है तो वो अलग अलग प्राइजेस पे वहां पे कितने क्वांटिटी बेचने के लिए तैयार है, उसको अपन वहां पे बोलेंगे individual supply schedule, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे आप लोगों को एक टेबल दिखेगा दोस्तों, तो वहां पे मान लो एक एक पर्सन है, वो वहां पे क्या कर रहा है बोलो, एक्स नाम के कमोडिटी का वहां पे supply कर रहा है। तो देखो जब भी वहां पे उसका कीमत है दस रुपया पर किलोग्राम है, तभी वो वहां पे हंड्रेड किलोग्राम क्वांटिटी बेचने के लिए तैयार है। अगर वो वहां पे बीस रुपया पर किलोग्राम अगर उसको रेट मिलता है तो वहां पे वो दो सौ किलोग्राम क्वांटिटी बेचने के लिए रेडी है। अगर उसको तीस रुपया पर किलोग्राम रेट मिलता है तो वहां पे वो तीन सौ क्वांटिटी बेचने के लिए रेडी है। समझ में आया क्या? तो यहाँ पे ये जो टेबल है ये आपको क्या दर्शा रहा है बोलो, ये आपको ये बता रहा है दोस्तों कि मार्केट में इतना प्राइस होगा तो कितना क्वांटिटी supply होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, individual supply schedule में यहाँ पे अपन जो भी है उन्होंने टेबल दिया है ना, वो उन्होंने वहां पे आपको सिंगल सेलर का दिया हुआ है। किसका दिया यहाँ पे मुझे बोलो, सिंगल सेलर का दिया है, इसलिए वहां पे हम उसको बोलते हैं individual supply schedule. इसलिए इसलिए वहां पे अपन उसको क्या बोलते हैं बोलो, individual supply schedule बोलते हैं, ठीक है। तो देखो ध्यान देना, यहाँ पे देखो उन्होंने क्या दिया, अपन इसका रीडिंग भी कर लेंगे, ठीक है। तो देखो बोल रहा है वो individual supply schedule refers to the tabular representation. Schedule मतलब टैबुलर रिप्रेजेंटेशन याद रखने का, ठीक है। Showing various quantities of a commodity that producer is willing to, producer क्या करेगा बोलो, sell at the various prices during a given period of time, ठीक है। तो इतना याद रहेगा मुझे बताओ, हमेशा याद रखना individual supply schedule मतलब tabular representation which will show the function relationship between price and quantity supplied, ठीक है। अभी दूसरा है देखो यहाँ पे दोस्तों आपका market supply schedule, कौन सा है, मार्केट। लेकिन उसके पहले एक बात याद रखना दोस्तों, हमेशा याद रखना बच्चों, आगे जाके तो अपन वो लॉ ऑफ supply में देखने वाले, बट अभी आप इतना याद रखना कि जब अपने गुड्स का वहां पे प्राइस बढ़ेगा ना बच्चों, तो वहां पे क्वांटिटी सप्लाइड भी क्या हो जाएगा मुझे बोलो, बढ़ जाएगा। ज्यादा प्राइस पे वो आपको ज्यादा क्वांटिटी बेचना पसंद करेगा प्रोड्यूसर, ठीक है। और जब भी प्राइस कम हो जाता है ना दोस्तों, तो आपका क्वांटिटी सप्लाइड भी क्या होता है बोलो, कम होता है, ये याद रखना, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों, तो जो भी आपका प्राइस है एंड जो भी क्वांटिटी सप्लाइड है, दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप है, दोनों के बीच में जो क्या है मुझे बोले यहाँ पे रिलेशनशिप है, वो आपका यहाँ पे पॉजिटिव रिलेशनशिप रहेगा। कैसा रहेगा यहाँ पे मुझे बोला, आपका पॉजिटिव रिलेशनशिप रहेगा, ठीक है। इतना बस आप लोगों को याद रखना है, ओके। चलो अभी सुनो मेरी बात, ध्यान देना। दूसरा अपन यहाँ पे बात करेंगे market supply schedule के बारे में, ठीक है। अभी आप लोग मुझे एक बात बोलो दोस्तों, मार्केट सब market supply schedule नाम में लिखा है मार्केट, मार्केट में वहां पे एक सेलर रहेगा क्या बहुत सारे सेलर रहेंगे मुझे बताओ। तो मार्केट में वहां पे अपने बहुत सारे सेलर्स रहते हैं। मार्केट में क्या रहेगा मुझे, मुझे बोले यहाँ पे बहुत सारे सेलर्स रहेंगे, ठीक है। तो अभी देखो ना यहाँ पे उन्होंने क्या किया पता है कि यहाँ पे उन्होंने आपको प्राइस दिया है वो कमोडिटी का।
और यहाँ पे उन्होंने क्या दिया देखो, seller number one, seller number two, seller number three, ऐसे तीन सेलर उन्होंने दिए हुए, ठीक है। अभी हमको पढ़ना कैसे देखो, तो वो बोल रहा है कि मार्केट में जब भी ये गुड्स का कीमत है दस रुपया पर किलोग्राम रहेगा, तब वहां पे ए नाम का सेलर, प्लीज ध्यान देना मैं क्या बोलूं, तब वहां पे कौन सा नाम का सेलर मुझे बताओ, ए नाम का सेलर वहां पे कितने क्वांटिटी बेचने के लिए तैयार है बोलो, हंड्रेड क्वांटिटी बेचने के लिए तैयार है। लेकिन दस रुपया पर किलोग्राम पे बी नाम का सेलर सिर्फ दो सौ क्वांटिटी, सी नाम का सेलर सिर्फ तीन सौ क्वांटिटी बेचने के लिए तैयार है, ठीक है। तो मुझे एक बात बोलो, यहाँ पे दस रुपए किलोग्राम पे हर एक जो सेलर है वो आपको सेम क्वांटिटी बेच रहा है क्या अलग अलग क्वांटिटी बेच रहा है यहाँ पे मुझे बोलो, तो वो वहां पे हमको अलग अलग क्वांटिटी बेच रहा है। समझा कि मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, यस और नो, राइट। तो हमेशा याद रखना दोस्तों कि market supply schedule मतलब एक ऐसा टेबुलर रिप्रेजेंटेशन रहेगा जो हमको वहां पे प्राइस एंड क्वांटिटी supply का ही रिलेशनशिप बताएगा। बट यहाँ पे जो तुम्हारे क्वांटिटी सप्लाइड रहेंगे ना वो रहेंगे by all the sellers in the market. यहाँ पे क्या वर्ड यूज कर रहे हैं मुझे आपको बोलो, by all the seller. Individual में क्या था, बाय अ सेलर था, वहां पे सिंगल सेलर रहेगा इंडिविजुअल के केस में। बट मार्केट, मार्केट के केस में यहाँ पे जो नंबर ऑफ सेलर रहेंगे वो एक रहेंगे क्या बहुत सारे रहेंगे मुझे बताओ। यहाँ पे तुम्हारे मल्टीपल सेलर्स रहेंगे, यहाँ पे तुम्हारे सेलर कैसे रहेंगे मुझे बोलो, मल्टीपल सेलर्स रहेंगे, ठीक है। तो देखो उन्होंने यहाँ पे क्या दिया, ध्यान दो अच्छे से। तो उन्होंने वहां पे बोला देखो market supply schedule refers to the tabular representation, ये वर्ड तो आपका हमेशा आने वाला है, ठीक है। Showing different quantities of a commodity which all producers, ये इंपॉर्टेंट था, ठीक है। इंडिविजुअल में वहां पे क्या था, बाय अ प्रोड्यूसर था, बाय सिंगल प्रोड्यूसर था, और यहाँ पे तुम्हारा क्या आएगा बोलो, by all producer are ready to sell at the different prices at the given period of time, ठीक है। ये आपको वहां पे क्या करना है बोलो, याद रखना है, ठीक है। तो I hope दोस्तों आप सभी लोगों को ये जो supply schedule वाला कॉन्सेप्ट था वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। मुझे कमेंट में वैसे बताते जाओ, एकदम बिंदास बोलने का, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का। समझा तो बोलने का एक नंबर सर समझ में आ गया सर, और नहीं समझा तो वहां पे बोलने का कि नहीं बाबा सर इसमें डाउट है, तो अगले लेक्चर में आपको वो वापस में बोल दूंगा, ठीक है ना, वो सारी चीजें एक बार रिवाइज करवा दूंगा, ओके। चलो बहुत अच्छा, एक नंबर, राइट। चलो अभी अपन क्या करेंगे सुनो, यहाँ पे अपन बात करेंगे अभी कर्व के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे बोलो, कर्व के बारे में यहाँ पे अपन बात करेंगे, ठीक है। अभी हमेशा याद रखना जब भी आपको कर्व बोलेंगे ना, कर्व, तो कर्व का मतलब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। क्या याद रखना है बोलो, कर्व मतलब क्या, ग्राफिकल प्रेजेंटेशन, आप याद रख सकते हो, ठीक है। तो हमेशा याद रखना दोस्तों, जब भी अपन वहां पे supply schedule को, ए सुनो रे बाबा, जब भी अपन वहां पे supply schedule को ग्राफ के ऊपर डाल देते ना, तो उसको अपन बोलते हैं supply curve. कितना सिंपल है बताओ। तो अगर आपको उन्होंने बोला what is supply curve, तो क्या लिखोगे, supply curve is nothing but the graphical presentation. क्या बोलने का, supply curve is nothing but the graphical presentation of supply schedule. खत्म, बात खत्म, यस और नो बोलो। तो देखो अभी उसमें भी दो टाइप है, जैसे supply schedule में दो थे क्या नहीं, इंडिविजुअल मार्केट, वैसे कर्व में भी दो आएंगे। पहला कौन सा, individual supply curve, market supply curve, समझा क्या। तो अभी देखो सिंपल है, जब अपन वहां पे individual supply schedule को, क्या बोला मैंने, जब वहां पे अपन individual supply schedule को ग्राफ के ऊपर डाल देंगे ना तो उसको अपन बोलते हैं individual supply curve. समझ में आया क्या नहीं आया बताओ? जब अपन वहां पे individual supply schedule को ग्राफ पे डाल देंगे तो वहां पे मुझे क्या मिलेगा बोलो? individual supply curve मिलेगा। समझ में आया मैंने क्या बोला? और जब भी मैं market supply schedule को ग्राफ के ऊपर डालूंगा तो मुझे क्या मिलेगा बोलो? market supply curve मिलेगा। समझा क्या आपको? अगर मैं individual supply schedule को ग्राफ के ऊपर डालता हूं तो मुझे क्या मिलेगा? मार्केट supply, माय मिस्टेक, तो मुझे क्या मिलेगा? individual supply curve. और अगर मैं market supply schedule को अगर मैं ग्राफ के ऊपर डालता हूं तो मुझे मिलेगा market supply curve. बोलो समझा क्या? सिर्फ इतना याद रखना है दोस्तों कि मार्केट supply के केस में वहां पे आप क्या करते हो पता है क्या? ये जो तुम्हारा प्राइस है ना, ये प्राइस ये लेते हो और तुम्हारा मार्केट का क्वांटिटी लेते हो, इसका तुमको कोई लेना देना वहां पे नहीं होता है, ठीक है। अभी हमेशा याद रखना, सुनना मेरी बात। देखो दोस्तों, तुम्हारा चैप्टर है डिमांड वाला हो या चैप्टर supply वाला हो, ठीक है, हमेशा याद रखना तुम्हारा एक्स एक्सिस पे हमेशा क्या आता है बोलो? क्वांटिटी आएगा, ओके। यानी वाई एक्सिस पे हमेशा क्या आएगा बोले? यहाँ पे प्राइस आएगा। अभी मैंने तुमको ऊपर क्या बोला कि यहाँ पे तुम्हारा प्राइस यानी क्वांटिटी सप्लाइड के बीच में जो रिलेशनशिप है वो कैसा है, जो यहाँ पे रिलेशनशिप है बच्चों वो कैसा है मुझे बोलो? पॉजिटिव रिलेशनशिप है भाई, यस और नो। <coughs> इसलिए तुम्हारा वहां पे जो भी supply curve रहेगा ना, ये हमेशा तुम्हारा <laughs> लेफ्ट टू राइट अपवर्ड रहेगा। कैसे रहेगा बोलो? लेफ्ट टू राइट अपवर्ड रहेगा, लेफ्ट टू राइट अपवर्ड रहेगा। बोलो समझा क्या? क्यों? क्योंकि पॉजिटिव रिलेशनशिप है, ठीक है ना। सो देखो दोस्तों, आई होप आपको मैंने ये वीडियो के अंदर जो भी वहां पे आपको चार कॉन्सेप्ट सिखाए, पहला क्या सिखाया आपको? supply schedule और supply curve, राइट, यानी उसके अंदर के आपको जो टाइप्स है वो भी सीखा कि उसका डायग्राम आपको मैंने बोल दिया, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जितना भी आपको मैं यहाँ पे सिखाया हूं आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर आपको समझ में आया तो आप मुझे वैसे कमेंट सेक्शन में पक्का बताना और वीडियो को पक्का लाइक कर देना। तो मिलते हैं फिर अपन दोस्तों अगले वीडियो में।
सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो पक्का वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए रहेंगे तो चैनल को वहां पे पक्का सब्सक्राइब करना, आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं सबको शेयर करना और कमेंट करना आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगा। यहाँ पे जो आपको दिख रहे हैं दोस्तों ये हमारे सब सोशल मीडिया हैंडल्स है, इसके ऊपर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, इसके ऊपर आप कनेक्ट रह सकते हो। तो मिलते हैं फिर दोस्तों अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।